Hello friend, welcome to my YouTube channel सिविलGyan में स्वागत है। आज हम जानकारी देने जा रहे हैं कि आपका जो ज्ञानपीठ अवार्ड अभी घोषित किया गया 2020 और 2021 के लिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आप तक अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि आपको पास जो मैं वीडियो बनाऊँ तुरंत आपके पास पहुँचे और आप अपनी नॉलेज को बूस्ट कर सकें। ज्ञानपीठ अवार्ड 2021 नीलमणि फूकन और दामोदर मावजो को मिला ज्ञानपीठ पुरस्कार। नीलमणि फूकन और दामोदर मावजो को ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया। देख लेते हैं, प्रख्यात असमिया कवि मतलब असम के ये कवि हैं नीलमणि फूकन, इनको जूनियर 56 हुआ जो मतलब छप्पनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार है उनको इन्होंने इनको दिया गया है। मतलब प्रख्यात असमिया कवि, असम के कवि हैं नीलमणि फूकन जी, इनको छप्पन नंबर का ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है। और जबकि सत्तावन नंबर का ज्ञानपीठ पुरस्कार कोंकणी उपन्यासकार, उनका नाम दामोदर मावजो हैं, जिनको मिला है। ज्ञानपीठ पुरस्कार भारतीय ज्ञानपीठ न्यास द्वारा भारतीय साहित्य के लिए दिया जाने वाला यह सर्वोच्च पुरस्कार है। छप्पनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार 2020 के लिए घोषित किया गया और सत्तावनवां मतलब छप्पन नंबर का जो ज्ञानपीठ पुरस्कार है वो 2020 के लिए घोषित किया गया है और 57 ज्ञानपीठ पुरस्कार वर्ष 2021 के लिए घोषित किया गया है। असम के जो कवि हैं नीलमणि फूकन, सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है। नीलमणि फूकन का जन्म 1933 में हुआ था। उन्होंने असमिया भाषा में कविता की तेरह पुस्तकें लिखीं और असमिया साहित्य के अन्य विधाओं पर भी उन्होंने काम किया है। नीलमणि फूकन को पद्मश्री, साहित्य अकादमी, असम वैली अवार्ड व साहित्य अकादमी फेलोशिप से भी सम्मानित किया जा चुका है। और जो आपके दामोदर मावजो कोंकणी भाषा के जो प्रमुख कवि और आलोचक हैं, नाइनटीन फोर्टी फोर में जन्मे मावजो ने करीब पचास साल के अपने लेखन करियर में छह कहानी संग्रह, चार उपन्यास, दो आत्मकथात्मक कृतियाँ और बाल साहित्य को कलमबद्ध किया है। उन्होंने उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार, गोवा कला अकादमी साहित्य पुरस्कार, कोंकणी भाषा मंडल साहित्य पुरस्कारों से भी नवाजा जा चुका है। मावजो का जन्म गोवा में हुआ था। वे एक आलोचक और पटकथा लेखक भी हैं। और आपको हम यहाँ पर जानकारी देना चाहेंगे कि जो 2017 का हिंदी में ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था वो कृष्णा सोबती जी को दिया गया था और 2018 का अमिताभ घोष को अंग्रेजी के लिए दिया गया था और 2019 का जो पुरस्कार दिया गया है वो अक्कितम अच्युतम नंबूथरी को दिया गया था मलयालम भाषा के लिए। और अभी हाल फिलहाल में 2020 का और 2021 का पुरस्कार घोषित किया गया। 2020 का जो छप्पन नंबर का पुरस्कार है आप देख लीजिएगा इस यहाँ पे 56 नंबर ज्ञानपीठ पुरस्कार है 2020 के लिए दिया गया और 57 नंबर का जो है 2021 के लिए दिया, इक्कीस के लिए दिया गया है।
जो असम के कवि नीलमणि फूकन जी हैं उनको 56 नंबर का दिया गया। और आपके जो और आपके जो दामोदर मावजो हैं उनको 57 नंबर का ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया है। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और लास्ट में एक बात कहना चाहूँगा, मुश्किलों को ना कोसों, हर हाल में चलना सीखो, वक्त के साथ बदल जाओ या वक्त बदलना सीखो। आपके पास कितनी भी गाइस प्रॉब्लम परेशानी है, आप उसको साइड में रखते हुए अपने प्रिपरेशन को एक साइड, एक, एक अपने गोल को फिक्स करके आप उस पर डायरेक्ट डेली काम करिए, कंटिन्यू काम करिए, एक ना एक दिन आप ज़रूर कामयाब भी हासिल कर लेंगे। Thank you, जय हिंद, जय भारत।